उत्तर प्रदेश के बलिया में इंडिया अलायंस के सपा उम्मीदवार सनातन पांडे के विरुद्ध पुलिस ने विवादित बयान देने पर सदर कोतवाली में सिविल लाइन चौकी इंचार्ज माखन सिंह की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर लिया है। पुलिस ने मतदान पर अनुचित प्रभाव डालने की धारा एक सौ इकहत्तर एफ सहित एक सौ छियासी, एक सौ नवासी, पाँच सौ पाँच, दो और लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा एक सौ पच्चीस और एक सौ छत्तीस के तहत कार्रवाई की गई है। एक तरफ पूरे देश भर में पछुआ हवा के साथ मौसम में तलखी है, साथ ही पारा चढ़ा हुआ है, तो दूसरी तरफ lok sabha chunav 2024 का तापमान लगातार बढ़ते जा रहा है। ऐसे में इंडिया अलायंस से सपा के घोषित प्रत्याशी सनातन पांडे जनविश्वास यात्रा लेकर शनिवार को पहली बार बलिया पहुंचे। यहां उन्होंने साल 2019 लोकसभा के चुनाव परिणाम को लेकर विवादित बयान दिया और कहा कि इस बार काउंटिंग में अगर धांधली हुई तो काउंटिंग सेंटर से या मेरी लाश निकलेगी या फिर कलेक्टर की लाश निकलेगी। इस बयान पर संज्ञान लेते हुए चौकी प्रभारी सिविल लाइन ने तहरीर देते हुए मुकदमा दर्ज कराया है। बलिया थाना अंतर्गत चौकी प्रभारी सिविल लाइन एसआई माखन सिंह ने अपनी तहरीर में लिखा है कि 27 अप्रैल को lok sabha chunav के दृष्टिगत samajwadi party के लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र जनपद बलिया के प्रत्याशी सनातन पांडे का कोटवा बाजार से बलिया सपा कार्यालय तक कार्यक्रम प्रस्तावित था। इस दौरान उन्होंने बलिया सपा कार्यालय पर अपना संबोधन करते हुए वर्तमान सरकार के कार्यकाल और कार्यों को लेकर टिप्पणी करते हुए समाज के विभिन्न वर्गों के मध्य शत्रुता, घृणा और वैमनस्य संप्रवर्तित करने एवं आगामी लोकसभा सामान्य निर्वाचन प्रक्रिया में असमयक असर डालने व जिला निर्वाचन अधिकारी के कार्य निर्वहन में बाधा एवं क्षति कारित करने के संबंधित एक वक्तव्य दिया गया था। इससे संबंधित एक वीडियो भी सोशल मीडिया से प्राप्त हुआ है। तहरीर में आगे लिखा गया है कि उक्त वक्तव्य द्वारा उन्होंने लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की कई धाराओं का उल्लंघन किया है। ऐसे में मुकदमा पंजीकृत कर कार्रवाई की जाए। इस पर मुकदमा दर्ज करते हुए अग्रिम कार्रवाई प्रचलित है। बता दें कि बलिया लोकसभा सीट से सपा प्रत्याशी सनातन पांडे ने शनिवार को बड़ा बयान देते हुए कहा था कि इस बार यदि जनता ने मुझे जितवाया तो हमें प्रशासन रोक नहीं पाएगा और हमें रोका गया तो यहाँ से हमारी लाश बाहर निकलेगी या फिर कलेक्टर की लाश बाहर निकलेगी। बता दें कि सनातन पांडे साल 2019 के lok sabha chunav में भाजपा उम्मीदवार बीरेंद्र सिंह मस्त से महज 15,519 मतों से चुनाव हार गए थे। उस समय भी उन्होंने ईवीएम में मतों की धांधली की बात कही थी, लेकिन उसकी शिकायत नहीं की थी। इसी मामले में स्थानीय पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है।
इस बार हम संकल्प के साथ आए हैं कि अगर जनता द्वारा हम चुनाव हरा दिए गए तो जनता का अभिवादन करते हुए मैं काउंटिंग स्थल से बाहर आ जाऊंगा। अगर जनता ने हमको चुनाव जिताया तो यहाँ का प्रशासन चाहे भारतीय जनता पार्टी का जो भी तंत्र होगा वो मेरे सर्टिफिकेट से मुझे नहीं रोक पाएगा। अगर ऐसा किया तो उसके प्रांगण से बाहर अगर साधना पांडे की लाश आएगी या यहाँ के जो है कलेक्टर की जो लाश आएगी, दो में एक ही होगा। इससे मैं शपथ ले चुका हूँ।
CIB India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।